हाँ तो मेरे यारो, तो एपिसोड के शुरुआत में सिस्तोरिन के लोग कह रहे होते, तुम मजाक कर रहे हो ना, कानुमा पूरी तरह से हार चुका है, क्या तुम जानते हो वो लड़का कौन है? इसमें दूसरा लड़का कहता है नहीं। इसमें सो अपनी लड़ाई जीत के स्टेज से नीचे आ जाता है और उमेमिया कहता है, हे सुओ तुम सच में कमाल के थे यार। इस पर सुओ कहता है, वो उतना भी नहीं। जिस पे नीरे कहता है, तो सुओ क्या वो कुंगफू था या कुछ अकाइडो की तरह? इस पर सुओ कहता है, मुझे पक्का तो नहीं पता, लेकिन मेरे मास्टर ने ये खुद से सीखा था और वो इसे होच पोच कहते थे। इसमें नीरे कहता है, वो ऐसा क्या? और ये सारी चीज़ें अपनी डायरी में लिखने लग जाता है, जिसमें हिरागी पीछे बैठा कह रहा होता है, कुछ भी हो लेकिन तुम इमोशनल भी हो गए थे, क्यों? वैसा मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था, समझे? इस पर सो कहता है, हाँ मैं नॉर्मली वैसे एक्ट नहीं करता, लेकिन साकुरा की बातों ने सच में मुझ पर असर किया है। इस पर साकुरा कहता है, दूसरों को दोष मत दो, जब तुम मुझसे लड़ोगे तब अच्छा होगा अगर तुम अपना बेस्ट दो तो। इसमें नीरे कहता है, साकुरा यार तुम फिर से यही सब बात करने लगे। इस पर सुओ कहता है, क्या यार साकुरा तुम तो बहुत अनोइंग लगते हो, तो मैं तुम्हारे खिलाफ नहीं जाना चाहूँगा। जिसपे साकुरा गुस्से में खड़े होकर कहता है, क्या कहा तुमने, अनोइंग? तुम्हारा मतलब क्या है? हाँ? इसमें नीरो से पकड़ के कहता है, शांत हो जा भाई यार। और उमेमिया खड़े होकर कहता है, लगता है वो पहले ही एक दूसरे का हौसला बढ़ा रहे हैं, ये सच में बहुत ज़रूरी है। और साकुरा कह रहा होता है, मैं नहीं भूलूंगा कि तुमने पहले मुझे स्टूपिड कहा था। इस पर सो कहता है, क्या तुम कितने प्यारे हो यार। इसमें साकुरा तो और गुस्सा हो जाता है और उमेमिया कह रहा होता है, ये देख के लगता है कि वो एक अच्छी टीम बनेंगे। और फिर हम देखते हैं कि कानुमा इस लंबे बालों वाले को खींचता हुआ साइड में लाके खुद भी चुपचाप बैठ जाता है। इस पर इस लंबे वाले वालों को होश आ जाता है और ये इसके पास बैठ के कहता है, तो उन्होंने तुम्हें भी हरा दिया। इस पर कानुमा कहता है, ये अंत है, सब खत्म होने जा रहा है, हमें जो कुछ करना था हम कर चुके। जिसमें दूसरी तरफ चोजी कह रहा होता है, ये मुझे जलन हो रही है, मुझे उस आँख पे पट्टी वाले से लड़ना था यार। इसमें तोगामी कहता है, ठीक है अब ये बताओ अगला कौन है। इसमें साकुरा खड़ा होकर कहता है, तो चलो आखिरकार अब मेरी बारी आ ही गई। इस पे सिस्तोरिन का ये लड़का खड़ा होकर हिरागी की तरफ उंगली दिखाता है और हिरागी कहता है, माफ़ करना साकुरा, लेकिन तुमसे पहले मैं जा रहा हूँ। जब साकुरा कहता है, हे एक सेकंड रुको, दो फर्स्ट ईयर वाले पहले ही जा चुके, तो मुझे आखिर के लिए क्यों बचा कर रखा है? जिस पे नीरे साकुरा को शांत करवा रहा होता है और हिरागी कहता है, तुम तोगामी के खिलाफ लड़ोगे, ठीक है, तोगामी उनके सेकंड कमांड है, नॉर्मली ये ठीक होता अगर मैं उससे लड़ता तो। इस पे साकुरा कहता है, तो तुम कहना चाहते हो मैं उससे जीत नहीं सकता? इस पर हिरागी कहता है, नहीं मेरा वो मतलब नहीं है, मैं तुम पे भरोसा कर रहा हूँ, समझे। जिसमें साकुरा अपनी सीट पे बैठ जाता है और बोलता है, ऐसा नहीं है कि तुम्हें मुझ पे भरोसा करना होगा, मैं ये करूँगा और मैं जीतूंगा भी। और वैसे भी इस नुकीले आँख वाले के साथ क्या दिक्कत है, उसने उसे क्यों चुना, क्या ये दोनों एक दूसरे को जानते हैं? इस वो में कहता है, वैसे तो हिरागी अपने बारे में ज़्यादा बात नहीं करता, लेकिन वैसे भी फ्यूरिन के बाहर किसी को जानना कोई अलग बात नहीं है। इसमें चोजी कह रहा होता है, हे साको चैन जाओ उसे हरा दो। जो तोगामी कह रहा होता है, साको मुझे नहीं लगता तुमने बस ऐसे ही वन ऑन वन की रिक्वेस्ट की है, क्या तुम्हारे और हिरागी के बीच में कुछ हुआ है? फिर साको उसे इग्नोर कर देता है और तोगामी कहता है, हमेशा की तरह मैं नहीं बता सकता कि वो आखिर क्या सोच रहा है। इसमें चोजी कहता है, लेकिन एक वन ऑन वन मैच देखना, वो भी फोर्थ बोफ्यूरन के किंग और साको चैन के बीच में, इसमें सच में ये सब देखने में बहुत मज़ा आएगा। और हिरागी कहता है, वैसे काफ़ी समय हो गया साको, तुम थोड़े से लंबे हो गए हो, और तो तुमने सिस्तोरिन ज्वाइन कर लिया क्यों?
और मैं कुछ नहीं कर सकता उन चीज़ों का जो ऐसे अचानक से बदली। और कहता है मुझे माफ़ करना लेकिन मैं जीतने वाला हूँ। इसमें चोजी कह रहा होता है हे उस बकबक करने वाले को सबक सिखाओ, चलो अब शुरू भी करो। इस पे साको अचानक से हमले करने लग जाता है और बिना रुके बार बार हमला कर रहा होता है और हिरागी उसके अटैक्स को ब्लॉक करता है और साको कहता है माफ़ करना लेकिन ये मैं जीतने वाला हूँ और तुम अभी भी मेरे सामने कमज़ोर दिख रहे हो, मेरा पुराना रूप अब जा चुका है। और फिर से लड़ाई चालू हो जाती है और अचानक से वो एक हमला करता है, इसे देख के हिरागी चौंक जाता है और सिस्तोरिन के लोग कह रहे होते बहुत बढ़िया सातो। और नीरे कहता है हिरागी बहुत दबाव में लगता है, ये नहीं हो सकता। और चोजी कह रहा होता है एकदम सही जा रहे हो साको चैन, बढ़िया। और तोगामी कहता है वैसे साको अच्छे से लड़ाई कर रहा है। और चोजी कहता है बिल्कुल क्योंकि वो हम टॉप फाइव में से एक है। और तोगामी कहता है वैसे मुझे नहीं पता वो क्या सोच रहा है लेकिन उसने सबसे ज़्यादा लड़ाइयाँ लड़ी है। और चोजी कहता है जो भी हो लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि साको चैन इतनी बात करता है, वैसे तो वो सिर्फ हाँ या ना में ही जवाब देता था। इस पर तोगामी कहता है सही कहा, ये साबित करता है ये सब उसने हिरागी से लड़ाई के लिए किया था। और जिस पे दोनों लड़ रहे होते हैं और हिरागी के हमलों का साको पे कोई असर नहीं होता। और साको कहता है तुमने सच में अभी तक अपने आप को इम्प्रूव नहीं किया है। और हिरागी कहता है और तुम काफ़ी बोलने लगे हो। और फिर हमें एक पास का सीन दिखता है, इस पे हिरागी कह रहा होता है और मुझे तुम्हें ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि तुम अपनी ज़ुबान को काट लोगे अगर लड़ाई के वक्त ऐसे ही बकबक करते रहे तो। इस पर साको हमला करता है और हिरागी कहता है ये तो और ज़्यादा तेज़ हो गया। और तभी साको उसे किक करके वही पटक देता है। इस पर साको बोलता है तुम में सिर्फ इम्प्रूवमेंट की कमी नहीं है बल्कि तुम बहुत कमज़ोर भी हो गए हो। और उमिमा की तरफ देख के कहता है और ऐसा इसलिए है क्योंकि तुम इन लोगों के साथ रहते हो, एक कमज़ोरों का ग्रुप। इसमें साकुरा खड़े होकर कहता है ओए हे शार्क की दांत वाले, मैं तुमसे ही बोल रहा हूँ, क्या तुम मुझे सुन रहे हो? तुम्हारी वजह से वो हमें कमज़ोर कह रहा है, रुको तुम। और हिरागी के पास जाने लगता है। इसमें नीरो उसे रोकता है और सुओ हंस रहा होता है। इसमें नीरे कहता है अबे सुओ भाई तू हंस क्यों रहा है यार? और सुओ कहता है वो मुझे माफ़ करना लेकिन साकुरा तुम्हें अपने दोस्तों की काफ़ी चिंता है ना। इसमें साकुरा शर्माते हुए कहता है हे मैं बस इसलिए गुस्सा हूँ क्योंकि वो हमारा मजाक उड़ा रहा है। इसमें सुओ कहता है हाँ हाँ तुम सही हो। इस पर मैं कहता है चलो अभी अब शांत हो जाओ साकुरा। और बोलता है हे साकू तो क्या तुम्हें पता है हिरागी अभी बोफ्यूरन के फोर किंग्स में से एक है और उनमें से वो जिस टीम को लीड कर रहा है उसका नाम है तामोनतैन। और क्या तुम्हें पता है तामोनतान का दूसरा नाम क्या है? इसमें तभी अचानक से हिरागी खड़ा हो जाता है और साको के कंधे पे हाथ रख के कहता है यार बहुत लंबे समय से मैंने इतनी अच्छी लात नहीं खाई थी। और सीधा एक जोरदार पंच करता है और बोलता है लेकिन फिर भी अभी तक मैंने नरमी बरती थी, तुम काफ़ी ज़्यादा उतावले हो गए थे, तुम अब पूरी तरह से बदल चुके हो वैसे। इसमें हिरागी कह रहा होता है तामोनतैन को बिसामोनतैन के नाम से भी जाना जाता है जो कि आमतौर पर लड़ाई के देवता होते हैं और जो पूरी युद्ध भूमि को कंट्रोल करते हैं। इसमें हिरागी कहता है तुम्हारा शुक्रिया, मैं एक फर्स्ट ईयर वाले से पिट रहा था, ये कितना शर्मनाक है। और फिर अपनी दवाई खा लेता है। और नेक्स्ट सीन में हम एक पास का सीन देखते हैं, इसमें कुछ लड़के साको को परेशान कर रहे होते और ये लड़का उसे पंच करता है और बाकी के दोनों कह रहे होते तुम कितने कमज़ोर हो, ज़्यादा शौक मत किया करो। तभी वहाँ पे हिरागी आ जाता है और कहता है हे आखिर तुम लोग क्या कर रहे हो? हाँ अब हमें प्रेजेंट में देखते हैं एकदम खतरनाक फाइट चल रही होती है जिसमें सिस्तोरिन के लोग ये सब देख के चौंक जाते हैं और कह रहे होते हैं इस तरह की लड़ाई हर बार देखने को नहीं मिलती। और जिस पर साकुरा कहता है, क्या ये हमेशा से इतना ताकतवर था? इस पर सो कहता है, बिल्कुल, वो फिर उनके फोर किंग का टाइटल होना बस दिखाने के लिए ही नहीं होता, वो हमारे टाउन में फेमस है ताकतवर होने के लिए। इस पर साकुरा कहता है, अगर वो इतना ही ताकतवर है तो उसे शुरू से ही वन we one में ऐसा दिखाना चाहिए था ना। इस पर सो कहता है, अगर वो यार शुरू से भी स्ट्रांग होता तब भी तुम उस पर गुस्सा ही करते यार। तभी हम देखते हिरागी और साको एक दूसरे को बहुत जोर जोर से मार रहे होते और इस पर चोजी कहता है, साको तो बहुत स्ट्रांग है। इस पर तोगामी कहता है, हाँ लेकिन यह हिरागी ज़्यादा ताकतवर है, वो हिरागी से जीत नहीं पाएगा। तभी साको उसे राउंड किक मारने लगता है, लेकिन हिरागी उसके किक से बच के उसे एक जोरदार लात मारता है और साको कहता है, आखिरकार यह अभी भी मुझसे इतना ज़्यादा ताकतवर कैसे? ये तो अब तक उन लोगों के साथ आसान ज़िंदगी जी रहा था, फिर भी क्यों? इसमें हम पास का सीन देखते हैं जहाँ हिरागी ने उन बच्चों को मारा होता है और साको कहता है, आखिर तुमने मुझे क्यों बचाया? इसमें हिरागी कहता है, क्योंकि ये लोग एक कमज़ोर को परेशान कर रहे थे, लेकिन तुम्हें सीखना होगा कि अपनी रक्षा कैसे करते हैं। इस साको कहता है, प्लीज़ मुझे लड़ना सिखा दो। और हिरागी कहता है, हाँ बिल्कुल। और साको कह रहा होता है, तुम उस वक्त भी बहुत ताकतवर थे, चाहे तुमने ग्रुप बनाने की कोशिश नहीं की, फिर भी तुम्हारे आसपास के लोग तुम्हारे साथ इकट्ठा हो गए। और जब से मैं तुमसे मिला था मैं तुम्हारी इज्जत करता था और मैं हमेशा तुम्हें फॉलो करता था। फिर जिस पे हिरागी ग्रेजुएट हो जाता है और साको कहता है, तो हिरागी अब तुम फ्यूरिन जाओगे ना, मुझे यकीन है तुम वहाँ पे जाके टॉप पे चले जाओगे, क्योंकि तुम उसके लायक हो और मैं भी अगले साल फ्यूरिन आ जाऊंगा। जिस पे हिरागी कहता है, हे सुनो साको, तुमने मुझे फॉलो नहीं करना चाहिए, मैं फ्यूरिन में ओमेमिया के नीचे काम करूंगा, इसका मतलब मैं टॉप पे नहीं जा पाऊंगा और तुम अपने लिए एक न्यू गोल ढूंढना। जिसपे हम देखते हैं साको ने बहुत से लोगों को मारा होता है, जिसमें चोजी और तोगामी वहाँ पे उसे अपनी टीम में लेने आ जाते हैं और तोगामी कहता है, हमें लगता है ताकत ही सब कुछ होती है और तुम जितने ज़्यादा ताकतवर होगे उतने ज़्यादा ऊपर जाओगे। तब साको सोचता है, मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मैं बस स्ट्रॉन्ग लोगों से लड़ना चाहता हूँ और हिरागी को हराना चाहता हूँ ताकि उसे पछतावा हो। और प्रेजेंट में साको चिल्लाता है, मैं यहाँ नहीं हारूंगा क्योंकि मैं तुम्हारी तरह दोस्त नहीं बना रहा था, बल्कि मैं यहाँ पे ताकतवर बन रहा था। और हमला करता है। इसमें हिरागी साको को किक करता है, लेकिन साको से डॉज कर लेता है और उसे पंच करने लगता है और हिरागी साको को बहुत जोरदार किक मारता है और साको कहता है, मैं इतनी आसानी से नहीं हारूंगा क्योंकि मैं उस इंसान से नहीं हार सकता जो कि किसी के अंडर काम करके खुश है और पूरी ताकत के साथ उसे पंच करता है। इसमें हिरागी उसके पंच को रोक के कहता है, मुझे माफ़ करना यार साको, मैं तुम्हारी उम्मीदों पे खड़ा नहीं हो पाया, और उसे पंच करता है। इसमें साको नीचे गिर जाता है और कहता है, तुम्हें किसी भी चीज़ के लिए माफ़ी मांगने की ज़रूरत नहीं है। और हमें फिर से पास का सीन दिखता है। इसमें साको कह रहा होता है, मैं तुमसे ये नहीं सुनना चाहता था, तुम ही मेरा हमेशा से गोल थे, इसलिए मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता तुम किसके अंडर काम कर रहे हो, मैं बस चाहता था कि तुम मुझे खुद को फॉलो करने के लिए कहो। और फिर वो प्रेजेंट में नीचे गिर जाता है और हिरागी को उसकी एक बात याद आती है जिसमें साको कह रहा होता है, हिरागी मैं तुम्हें हमेशा फॉलो करूंगा और मुझे यकीन है एक दिन तुम टॉप पे ज़रूर जाओगे।
और यहाँ सब लोग लड़ाई देख के चौंक जाते और साको तो हार चुका होता है और चोजी कहता है हिरागी सच में बहुत ताकतवर है, मुझे भी इसके साथ लड़ना है। इस पे अब तोगामी खड़े होकर कहता है ये क्या तुम में से कोई उसे वहां से नीचे उतारेगा? जिस पे कोई भी ऐसा करने के लिए तैयार नहीं होता। इस पे हिरागी उसे खुद कंधे पे उठा के कहता है ये मैं खुद कर लूंगा, और उसे नीचे ले आता है। इस पे तोगामी उसके पास जाके कहता है इसके लिए शुक्रिया, लेकिन तुम्हें इसके साथ इतने जेंटल नहीं होना चाहिए। और वो जैसे ही साको को हाथ लगाने वाला होता है वैसे ही हिरागी उसके हाथ को पकड़ लेता है और कहता है साको को तुम अपने वन ऑन वन के बाद हैंडल करना, क्योंकि तुम्हें नहीं पता कि कब क्या हो जाए। इस पर तोगामी कहता है तुम्हारे कहने का मतलब क्या है? और हिरागी कहता है किसे पता, वैसे तो मैं ये खुद से कह रहा हूँ, लेकिन ये सारी चीज़ें तुम्हारी टीम को स्ट्रांग नहीं बनाने वाली। और तोगामी कहता है तुम खुद से कुछ ज़्यादा तेज़ आवाज़ में बात नहीं कर रहे हो। तभी जिस पे सब हिरागी को शाबाशी दे रहे होते और हिरागी उमेमिया के पास बैठ के कहता है क्या तुम मुझसे पूछोगे नहीं वो है कौन और हमारे बीच में क्या हुआ है? इस पर उमेमिया कहता है क्या तुम इसके बारे में बात करना चाहते हो? इस पर हिरागी कहता है बिल्कुल नहीं यार। और उमेमिया कहता है तो फिर रहने दो, लेकिन अगर कभी तुम्हें लगे तो तुम मुझे इसके बारे में बता सकते हो। इस पर यह एपिसोड भी यहीं पे एंड हो जाता है मेरे यारों। होप यार तुम्हें एपिसोड अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं इसके नेक्स्ट वाले एपिसोड के साथ, तब तक के लिए टेक केयर और बाय बाय।